Hi everyone, welcome back to my channel. मैं वर्षा, कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर उसके बाद हम लोग उस दिन Vindhyachal के बाद आ चुके थे Banaras. तो आप देख सकते हैं ये Banaras का ghat है। तो यहाँ पे हम लोग मॉर्निंग में नहा वहा के उसके बाद हम लोग पूजा करने वाले जाने वाले थे विश्वनाथ की। तो यहाँ पे मेरे हस्बैंड और मेरा भाई और मेरा भगना भी आया हुआ था, तो वो लोग गंगा जी में नहा के जाने वाले थे, इसलिए हम लोग बैठ के यहाँ पे इंतज़ार कर रहे थे। और मॉर्निंग का टाइम था, I think छः बज रहे थे और बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा था क्योंकि मंदिर भी अभी खाली होती है। उसके बाद बहुत ज़्यादा भीड़ होने लग जाती, इसलिए हम लोग सोचे कि मॉर्निंग में दर्शन करके उसके बाद हम फिर Banaras घूमेंगे। तो यहाँ पे शंकर भगवान की पूजा करने से पहले एक्चुअली होती क्या है, बिना संकल्प लिए शंकर भगवान की पूजा नहीं होती है। तो यहाँ पे सारे आप देख सकते हैं, यहाँ पे पंडित जी वगैरह सब बैठे रहते हैं, आप उनसे पूजा वगैरह करवा के उसके बाद आप मंदिर जा सकते हैं और आप पूजा कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा लंबी लाइन होती है और आपको मंदिर में कैमरा, बेल्ट कुछ भी अलाउड नहीं होती है, सिर्फ प्रसाद लेके अंदर जाना होता है। तो आप लॉकर रूम होता है, आप उसमें जमा कर दीजिए, उसके बाद आप मंदिर जा सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे हम लोग पूजा वगैरह सब कुछ नहा वहा के जा चुके थे करने, और पूजा वगैरह करके उसके बाद हम लोग रूम पे फ्रेश वगैरह होके उसके बाद हम लोग आ गए थे घाट घूमने के लिए। तो यहाँ पे नाव वाले के साथ आप बात करके यहाँ पे आप वो आपको सारे घाट घुमा देगा। और हम लोग गंगा जी के उस पार चले गए थे। उस पार आपको मतलब पानी वगैरह अगर ज़्यादा हो जाती है तो ये मतलब सब कुछ बंद हो जाता है यहाँ पे, बट अभी पानी कम थी इसलिए ये इस पार लेके आए थे हमें। और यहाँ पे आपको कैमल हॉर्स मिल जाएगा, आप उस पर राइड कर सकते हैं, जो जो हम लोगों ने भी किया था। तो आप देख सकते हैं पूरा हमें वो जितने भी घाट होते हैं वो हमें नाव से घुमा घुमा देते हैं। तो बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था। और यहाँ पे कुछ घाट ऐसे भी थे जो इसमें से एक घाट था, मैं आपको आगे दिखाऊंगी, वो श्रापित घाट था। कहते हैं वहाँ पे शिव और शंकर जी ने श्राप दे दिया था कि वहाँ कभी भी शांति नहीं रहेगी। तो वहाँ का है कि एक्चुअली कि 24 घंटा आप देख सकते हैं, ये घाट जो पीछे आप देख सकते हैं कुछ थोड़ा सा अजीब सा लग रहा है। और यहाँ पे हमेशा बॉडी वगैरह जलते रहती है। तो यहाँ पे आप देखिए हम लोग कैमल राइड करने आ गए थे और बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा था।
मेरा बेटा पूरा ज़िद कर रहा था इस पर बैठना है तो वो हम लोग भी बैठ गए थे। फिर कहाँ कोई ये सब चीज़ आना हो पाता है तो अगर आए हो तो अगर कहीं आप गए हो तो उसमें फुल एंजॉय करो आप। तो आप देख सकते इस घाट के बारे में मैं बात कर रही थी, आपको थोड़ा सा ये घाट कॉर्नर वाला अजीब लग रहा होगा जहाँ धुआं जल रहा है। यह 24 घंटे जलती रहती है, ये घाट श्रापित है और यहाँ के रात के 12 बजे से पहले जो भी बॉडी आती है उसके राख से विश्वनाथ काशी की भस्म आरती होती है, भस्म उन्हें लगाया जाता है यहाँ पे और उज्जैन में। वहाँ हमें हमें नाव वाले ने ऐसा बताया था। अगर आप उसकी पूरी जानकारी चाहते हैं तो आप यूट्यूब पे देख सकते हैं, उसकी पूरी जानकारी पूरे मतलब अच्छा हिस्टोरिकल उसके बारे में दिया हुआ है। तो ये था हमारा पूरा Banaras, जो कि बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था और बहुत ज़्यादा मज़ा आता है। और आप देख सकते हैं हम लोग इस तरफ आए थे घूमने के लिए, जो मैंने कहा था कि ऊँट और हॉर्स वगैरह, हॉर्स तो अभी नहीं थे बट ऊँट वगैरह था। कुछ दिन पहले तक ये बंद था क्योंकि यहाँ पे पानी बहुत ज़्यादा स्तर बढ़ चुका था। तो आई थिंक नाव वाले ने कहा ये दो दिन पहले ही खुला था। तो हम लोगों ने सोचा चलो भाई घूम लेते हैं। तो और ये सब आप देख सकते हैं पूरा घाट सब कितना अच्छा लग रहा था। यहाँ की व्यूज़ इतनी अच्छी आ रही थी। आपको मोबाइल में इतनी नहीं दिख रही होगी बट सामने वाली फीलिंग कुछ और ही होती है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे। मुझे पानी में थोड़ा सा थोड़ा सा मुझे डर लगता और लगता है तो लगता है भाई, इसमें कुछ शर्म वाली बात तो है नहीं, इसलिए।
और यहाँ पे हम लोगों ने बोट रिज़र्व कर लिया था। एक्चुअली आप अगर पर पर्सन जाओगे तो वो एक बोट पे तकरीबन थर्टी टू फोर्टी आदमी बैठा
फोर्टी आदमी बैठा लेते हैं और उसके बाद वो आपको घुमाते हैं। तो हम लोग को ये ज़्यादा बेटर लगा, तो इससे था आप अच्छा से इंजॉय कर पाते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ से पूरा Banaras का व्यू बहुत और अच्छा आ रहा था। बट शा, शाम में अगर आप आरती वगैरह देखने आते हैं उस समय तो और भी ज़्यादा अच्छा लगता है। तो इसके बाद हम लोग यहाँ घूम के उसके बाद हम लोग चले गए थे अपने रूम पे। और यहाँ आप देख सकते हैं मेरे बेटे को, मेरे बेटे ने भी ज़िद की कि उसे लाइफ जैकेट पहनना है तो वो भी पहन लिया था। और लास्ट हम लोग यहाँ पे घूम घूम के Banaras, उसके बाद स्टेशन आ गए थे, हमें रिटर्न होना था। तो ये था हमारा आज का vlog. अगर।
अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो आप उसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और अगर आप मेरे चैनल पे न्यू है तो उसे सब्सक्राइब करना ना भूलें, प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बहुत अच्छा सा वीडियो मिलने वाला है आपको, तो आप ज़रूर देखना। So thank you for watching this video, bye bye, love you.